राहुल गांधी समेत समूचा विपक्ष चाहे जितनी मेहनत कर ले 2024 में चुनाव तो मोदी जी ही जीतेंगे। महँगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, चीन, अडानी पर फ्रॉड के आरोप, इन सारे मामलों से जनता चाहे जितनी नाराज हो जाए, चाहे बीजेपी को बाल्टी भर भर के गालियाँ दे, मगर फिर भी चुनाव तो मोदी जी ही जीतेंगे। पेट्रोल डीजल चाहे पाँच सौ रुपया लीटर हो जाए, चाहे सिलेंडर व दस हजार का हो जाए, मगर फिर भी चुनाव तो पीएम मोदी जी ही जीतेंगे। चाहे पूरा विपक्ष एकजुट होकर चुनाव भी लड़ ले, इसके बाद भी चुनाव तो पीएम मोदी ही जीतेंगे, क्योंकि उनके पास है ईवीएम की ताकत और ईवीएम है तो मुमकिन है। ये बातें मेरी बिल्कुल नहीं है। हर एक वीडियो के नीचे कमेंट में प्रतिदिन सैकड़ों लोग ये बातें लिख रहे हैं। रोज रोज इसे देखकर मैंने सोचा कि क्यों ना एक पोल ही करवा लिया जाए, और जब पोल करवाया तो जो परिणाम सामने आया है, जो रिजल्ट आया है, उसे देखकर आँखें चौधिया गई हैं। जी हां, ईवीएम पर देश की जनता ने जो जवाब दिया है वो देश की वर्तमान लोकतांत्रिक और चुनावी प्रणाली पर गंभीर सवाल खड़े करता है। तो क्या रहा इस पोल का रिजल्ट और लोगों ने क्या-क्या बातें कही हैं, इन सब पर विस्तार से बात करेंगे, यानी कि ईवीएम पर विस्तृत चर्चा करेंगे। इसीलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा और पूरा देखने के बाद लोगों तक पहुंचाइएगा भी। अच्छा, इन्हें तो आप पहचानते ही होंगे, ध्यान से देखिए, ये वही हैं जिन्होंने हवाई जहाज में पूछता है भारत की हवाइयां उड़ा दी थी। मोदी सरकार के एक कानून के खिलाफ ये पहुँचे हैं बॉम्बे हाई कोर्ट। इस मामले पर भी विस्तार से बात करेंगे। आपने अक्सर सुना होगा, जहां चाह वहां राह, लेकिन अब ये कहावत बदल चुकी है। अब कहावत हो गई है कि जहां दंगा वहां भाजपा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इस पर भी अच्छे से बात करूंगा। इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बातचीत शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि यदि आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके घंटा जरूर बजाइएगा। देश को गोदी मीडिया के जहरीले प्रकोप से बचाने और आम आदमी की आवाज को बुलंद करने में यदि आप हमारे सहायक बन सकते हैं तो इस क्यूआर कोड या फिर इस मोबाइल नंबर का प्रयोग करते हुए हमें आर्थिक सहायता भेजने का भी प्रयास करें। इसके साथ ही यूट्यूब पर देख रहे हैं और संभव हो तो हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे हमें चैनल चलाने में थोड़ी आसानी होगी। हाल ही में केंद्र की मोदी सरकार ने मुक्की में हाथ डालकर एक कानून लाया था। मुक्की नहीं जानते हैं तो जान लीजिए, गांव में मकानों की दीवारों के बीच जो छोटे-छोटे छेद बनाए जाते हैं, जिनमें हवा वगैरह आने जाने के लिए और झांकने के काम में भी आता है, उसे भोजपुरी में मुक्की कहा जाता है। अब केंद्र सरकार मुक्की में से कानून कैसे लेकर आई है, वो इसलिए क्योंकि जब तक संसद का सत्र चल रहा था सरकार इस कानून पर सन्नाटा मारे रही, लेकिन जैसे ही सत्र खत्म हुआ कानून आ गया। शायद ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि यदि सत्र के दौरान यह कानून आता तो विपक्ष इस पर हंगामा करता और ज्यादा सवाल उठते, जनता के बीच बात पहुंचती, चर्चा होती कि इतना खतरनाक कानून जो लोकतंत्र के सरासर खिलाफ है कैसे लाया गया, क्यों लाया गया। यह कानून है आईटी रूल्स अमेंडमेंट, यानी कि पीआईबी को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर किसी भी खबर को जांचने के लिए अधिकृत कर दिया गया है। ट्विटर, फेसबुक या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर केंद्र सरकार से संबंधित यदि कोई खबर चल रही है तो सरकार खुद उसकी जांच करवा के हटा सकती है। इस मामले पर हमने विस्तृत वीडियो किया है, आप चाहें तो यहां आई बटन पर ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं। उस वीडियो को नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण बातें उसमें बताई गई हैं। इस वीडियो में हमने बाकायदा बताया था कि कैसे केंद्र सरकार कोई भी खबर जो उसे पसंद नहीं आएगी, यानी कि जिससे केंद्र सरकार की छवि खराब होती होगी, जिससे पोल खुलती होगी, उसे गलत बताकर मिटाने का अधिकार खुद अपने हाथों में ले लिया है। एडिटर्स गिल्ड ने इसकी पुरजोर आलोचना की।
इसके साथ ही जितने भी बुद्धिजीवी वर्ग हैं, सभी ने इसे लोकतंत्र के लिए खतरनाक बताया था, क्योंकि पत्रकारिता होती ही है सरकार के खिलाफ, और यदि सरकार ही पत्रकारिता की जांच करने लगे तो फिर लोकतंत्र का बंटाधार तो निश्चित ही मान के चलिए। इसी को लेकर कुणाल कामरा बॉम्बे हाईकोर्ट पहुंचे हैं। कुणाल का कहना है कि यह नियम स्पष्ट रूप से मनमाना है, क्योंकि केंद्र सरकार स्वयं के मामले में खुद ही वकील और खुद ही जज भी बन रही है। ऐसे तो संविधान द्वारा दिए गए आर्टिकल 19 वन ए पूरी तरह से खतरे में आ जाएगा। एक बार फिर से बता दूं, यदि आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो अभी जाकर उसको ऊपर क्लिक करके देख लीजिए किस प्रकार का ये कानून है जो लेकर आई है केंद्र सरकार, कितना खतरनाक हो सकता है ये। हो सकता है कि आने वाले वक्त में इसी कानून का दुरुपयोग करते हुए हम जैसे लोगों को परेशान किया जाए, वीडियोज को डिलीट कर दिया जाए गलत बताकर, या फिर चैनल को ही डिलीट करवा दिया जाए, कुछ भी हो सकता है। पहले से ही अभिव्यक्ति की आजादी के अधिकार का बंटाधार हुआ पड़ा है। सत्ता से सवाल पूछने वालों को, आलोचना करने वालों को, तंज करने वालों को अनेकानेक तरीकों से परेशान किया जा रहा है। महाराष्ट्र में गानों के माध्यम से राजनीति पर निशाना साधने वाले दो रैपर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है। औरंगाबाद शहर के रहने वाले राज मुंगा से अपने गानों में बिना नाम लिए महाराष्ट्र की एकनाथ शिंदे सरकार पर निशाना साधा था इन्होंने। और मुंबई के रैपर उमेश खड़े ने अपने गाने में व्यक्तिगत लाभ के लिए गरीबी से पीड़ित लोगों की अनदेखी करने के लिए राजनेताओं की आलोचना की थी। यानी कि इन दोनों ने अपने गानों के माध्यम से वो किया था जो एक नागरिक को करना चाहिए, जो अधिकार हमारा संविधान देता है, मगर फिर भी इनके ऊपर मुकदमा दर्ज हो गया। एक वक्त था जब देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू के सामने बैठकर नागार्जुन ने कह दिया था कि वतन बेचकर पंडित नेहरू फूले नहीं समाते हैं, बेशर्मी की हद है फिर भी बातें बड़ी बनाते हैं। यानी कि पंडित नेहरू के जन्मदिन के अवसर पर उनके सामने बैठकर तत्कालीन प्रधानमंत्री को बेशर्म कह दिया गया और न तो पंडित नेहरू ने न उनकी पार्टी के किसी भी कार्यकर्ता ने नागार्जुन के बारे में कोई बुरा भला कहा। क्या आज के वक्त में आप इसकी कल्पना भी कर सकते हैं? सपने में भी मत करिएगा, वरना ईडी सीबीआई का छापा पड़ जाएगा, आपको तुरंत देशद्रोही घोषित कर दिया जाएगा, यूएपीए ठोक दिया जाएगा, बहुत सारे अंधभक्त मिलकर आपको पाकिस्तान ठेल देंगे। सोच कर देखिए, गीतों में सरकार की आलोचना करना अपराध माना जाने लगा है, मगर फिर भी प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि we are mother of democracy. हाल ही में आपने देखा था नेहा सिंह राठौर को यूपी में काबा गीत के लिए पुलिसिया नोटिस दिल्ली पहुंचा दी गई, बाद में उनके पति की नौकरी तक चली गई, बेचारे बेरोजगार हो गए सवाल पूछने की वजह से। अब पहले बात कर लेते हैं जहां दंगा वहां भाजपा, ऐसा मैंने क्यों कहा था, और इसके बाद आपको ईवीएम पर हुए जबरदस्त पोल की रिपोर्ट दिखाएंगे, उसे देखे बिना जाइएगा मत और अच्छा लगे तो शेयर जरूर करिएगा। रामनवमी के मौके पर देश भर के कई राज्यों में, कई शहरों में दंगे सामने आए। शुरुआत से ही कहा जा रहा था कि यह सब कुछ यूं ही नहीं हुआ है, बल्कि साजिश के तहत करवाया गया है। पश्चिम बंगाल में कुछ लोग गिरफ्तार किए गए, सोशल मीडिया पर उनकी तस्वीरें वायरल हुई, बताया गया कि ये सब के सब बीजेपी से संबंधित हैं। बाकायदा वो लोग बीजेपी के झंडे लिए हुए अपनी तस्वीरें भी शेयर कर चुके थे। बिहार शरीफ में हुए दंगे को लेकर भी कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। पता चला कि ये सब भी राइट विंग से जुड़े हुए हैं, यानी कि किसी न किसी तरीके से बीजेपी से संबंधित है। अब जरा इनकी तरफ भी ध्यान दीजिए। बीजेपी नेता हैं, नाम है अभय सिंह। झारखंड के जमशेदपुर में दो समुदायों के बीच हुई नारेबाजी और पथराव के बाद हालत बिगड़ गई। इस मामले में साजिश रचने के आरोप में भाजपा नेता अभय सिंह को गिरफ्तार किया गया है। हाल ही में हमने आपको दिखाया था कि किस तरह से मुसलमानों को फंसाने के लिए हिंदू संगठनों के लोगों ने खुद ही ढेर सारी गायों को कटवा दिया। सोचिए, जिन्हें मां कहते हैं, मां कह के जिनके नाम पर वोट मांगते हैं, उन्हें ही कटवा कर मुसलमानों को फंसाना चाहते हैं। भला हो यूपी पुलिस का, इन्हें पकड़ लिया। रामनवमी के समय आपने महाराष्ट्र में भी देखा था, वहां भी जो लोग इस तरह के कार्यों में लिप्त थे उनका संबंध कहीं ना कहीं बीजेपी से था। औरों को तो छोड़िए, खुद भाजपा के निलंबित विधायक टी राजा किस तरह से सरेआम मस्जिद के सामने खड़े होकर मुसलमानों को गालियां दे रहे थे, उनके ऊपर संभवतः अभी तक कोई कड़ी कार्रवाई नजर नहीं आई, अभी तक कोई गिरफ्तारी सामने नहीं आई। हेट स्पीच देने के आरोप में right wing activist Kajal Hindustani को ऊना की एक अदालत ने चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। आरोप है कि इनके दंगाई भाषण की वजह से माहौल खराब हुआ, दंगे हुए। और ये सब तो छोटे छोटे नेता वगैरह हैं। जब बीजेपी के बड़े बड़े लोग सरेआम चाकू की धार तेज करने के लिए कहते हैं तो फिर छोटे भाइयों से उम्मीद भी क्या की जा सकती है। अब बात कर लेते हैं ईवीएम की, जिसे लेकर भारत में चर्चा हो रही है कि ईवीएम है तो मुमकिन है, कुछ भी मुमकिन है, तीसरी बार भी और चौथी बार भी मुमकिन है। हर एक वीडियो में इस तरह से लोगों ने कमेंट करना शुरू किया कि हमें लगने लगा कि एक बार पोल करके ही देखते हैं क्या परिणाम है, लोग क्या सोच रहे हैं ईवीएम को लेकर। वैसे हमने ईवीएम पर पहले भी कई वीडियोज में बात की है, आज भी कुछ जरूरी बात करेंगे, मगर उससे पहले आप ये देख लीजिए कि हमने जो पोल कराया था उसमें परिणाम क्या आया है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, चार दिन के पोल में, यानी कि ये वोटिंग जो हुई है वो चार दिन के भीतर हुई है, इसमें तैंतालीस हजार से अधिक लोगों ने वोट किया है। हालांकि देश की जनसंख्या के हिसाब से यह कहा जा सकता है कि तैंतालीस हजार लोगों के वोट का मतलब क्या है, तो आपको बता दें कि बड़े-बड़े संस्थान, बड़ी-बड़ी संस्थान सर्वे कराती हैं तो उनमें कुछ हजार लोगों को ही शामिल किया जाता है, पूरी जनसंख्या को शामिल नहीं किया जा सकता। मगर इन सब के बावजूद तैंतालीस हजार वोटों ने जिस तरह का रिजल्ट दिया है वो वाकई चौंकाने वाला है और आश्चर्यजनक भी है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमने सवाल किया था कि क्या भारत में ईवीएम बैन होना चाहिए, हां या ना में जवाब देना था, और छियानवे परसेंट लोगों ने, यानी कि छियानवे प्रतिशत लोगों ने ईवीएम को बैन करने के पक्ष में वोट दिया है। सोच कर देखिए कितना बड़ा अंतर है। ये वोट प्रतिशत कहीं ना कहीं दर्शाता है कि भारत की जनता के मन में ईवीएम को लेकर बहुत ही भयंकर तरीके का डर और संदेह पैदा हो गया है। ईवीएम पर थोड़ा भी भरोसा बचा नहीं है। इसके साथ ही आपको यह भी बता दें, इन छह सौ चौंसठ कमेंट्स में से शायद दो चार भी ऐसे नहीं थे जो ईवीएम के समर्थन में हो। हालांकि हमने सारे कमेंट्स पढ़े नहीं, मगर सौ दो सौ जो भी देखा उनमें से कोई भी ऐसा नहीं मिला जो ईवीएम का समर्थन करता हो। सबके सब यही कह रहे थे कि ईवीएम हटाओ, लोकतंत्र बचाओ, भारत बचाओ। यहां तक कि लोगों ने यह भी कहा कि जब तक ईवीएम है बीजेपी को कोई हरा नहीं सकता। मैं एक बार फिर से साफ कर दूं कि मैं किसी पर कोई आरोप नहीं लगा रहा। सवाल यह है ही नहीं कि ईवीएम से चोरी हो सकती है कि नहीं, ईवीएम से चोरी हुई कि नहीं, ईवीएम से हेराफेरी की जाती है कि नहीं, ईवीएम से हेराफेरी की जा सकती है कि नहीं। सवाल बस इतना सा है कि लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा जनता पर शासन होता है, और यदि जनता का इस सिस्टम पर भरोसा ही नहीं रहा तो फिर क्या चुनाव आयोग को इस पर विचार करने की जरूरत नहीं है? आखिर देश में बार बार चुनाव क्यों करवाए जाते हैं? हर पांच साल पर चुनाव इसलिए होता है ताकि जनता के, के मन की सरकार बनाई जा सके, जनता उसे गद्दी पर बैठा सके जिसे वो पसंद करती है, जिस पर भरोसा करती है। तो यदि हर पांच साल पर सरकारों के ऊपर जनता का भरोसा जांचा जा सकता है चुनावों के माध्यम से, तो फिर चुनावी प्रक्रिया में जनता के भरोसे का क्या कोई अर्थ नहीं निकलता? क्या भारत में ईवीएम पर विचार करने के लिए तैंतालीस हजार लोगों में से छियानवे प्रतिशत लोगों का ईवीएम बैन करने के लिए वोट करना, यह ईवीएम पर जनता के अविश्वास को नहीं दर्शाता है? और मैं ये बिल्कुल दावा नहीं कर सकता कि हमारे चैनल के पोल के हिसाब से चुनाव आयोग कोई फैसला लेना चाहिए या फिर सरकार को कोई विचार करना चाहिए। चुनाव आयोग या फिर सरकार खुद ही एक बार जनता से यह सवाल क्यों नहीं कर लेती कि देश की कितनी प्रतिशत जनता ईवीएम के पक्ष में है और कितने लोग इसके विरोध में है? क्योंकि एक बार फिर से दोहरा दूं, सवाल ईवीएम से हेराफेरी का नहीं है, सवाल ईवीएम पर भरोसे का है। आप चाहें तो हमारे चैनल की कम्युनिटी में जाकर इस पोल को देख सकते हैं यूट्यूब पर, और उनमें लिखे गए कमेंट्स को भी देख सकते हैं। कुछ कमेंट्स का स्क्रीनशॉट हम यहां आपको दिखा रहे हैं, खुद ही देख लीजिए और विचार करिए कि भारत की जनता के मन में ईवीएम को लेकर किस प्रकार का संदेह है। बहुत सारे लोग ये भी मांग कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को ईवीएम पर बैन लगाना चाहिए। अब जबकि पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश में भी विपक्ष की मांग पर ईवीएम को बैन किया जा चुका है, तो क्या भारत की जनता की हैसियत इतनी भी नहीं है कि वो अपने ही देश में अपनी ही इच्छानुसार चुनाव प्रणाली की व्यवस्था की मांग कर सके? हमारा काम पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।